नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हिंदी और उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। यहाँ पर दोस्तों जो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है इसका सही जवाब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। लोअर पीसीएस में दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया था, उत्तराखंड सरकार द्वारा किस तिथि से किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना प्रारंभ की गई? ऑप्शन ए है पाँच जून 2013, पंद्रह अगस्त 2014, सात अप्रैल 2016 या अठारह मई 2016। तो इसका सही उत्तर दोस्तों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। चाँद का मुँह टेढ़ा है के लेखक हैं। तो चाँद का मुँह टेढ़ा है दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number C, Gajanan Madhav Muktibodh. वैसे भी दोस्तों जो और ऑप्शन जैसे यशपाल हैं, नागार्जुन है, अमृत राय हैं, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, तो वैसे भी आप टिक कर सकते हैं इस, इस प्रश्न का सही उत्तर। आपको पता है कि कौन-कौन से हमारे सिलेबस में है। ये हो जाएगा गजानंद, गजानन मानव माधव मुक्तिबोध, ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा दोस्तों इनका उपन्यास पूछा गया था वीडियो के एग्जाम में, विपात्र उपन्यास किसका है? ये भी दोस्तों इन्हीं का है, गजानन माधव मुक्तिबोध का। इसके अलावा कामायनी एक पुनर्विचार, ये भी इन्हीं की रचना है। सतह से उठता आदमी, ये भी दोस्तों इन्हीं की रचना है, सतह से उठता आदमी। और इनको दोस्तों मुक्तिबोध को तार सप्तक, तार सप्तक का, तार सप्तक का पहला कवि इनको माना जाता है। तार सप्तक का पहला कवि माना जाता है गजानन माधव मुक्तिबोध को। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, बांधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, मणि वाले फणियों का मुख क्यों भरा था हीरो से। इन काव्य पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? अलंकार दोस्तों हमारे सिलेबस में है यमक, श्लेष, अनुप्रास या अतिशयोक्ति। पहली बात दोस्तों जो अतिशयोक्ति जो लिखा हुआ है यहाँ पर, ये आपको वर्तनी में याद रखना है। ये सौ दोस्तों पूरा रहेगा। कई बच्चे क्या करते हैं ये सौ को आधा लिखते हैं, दोस्तों वर्तनी में ही प्रश्न आता है, तो इसलिए आपको वर्तनी भी पहली बात याद रखनी है। अतिशयोक्ति इस तरह से लिखा जाता है और इसका सही उत्तर भी यहाँ पर हमारा अतिशयोक्ति है। बांधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, इसमें हो जाएगा अतिशयोक्ति अलंकार, बड़ा चढ़ाकर यहाँ पर वर्णन किया गया है। अगला है, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल है। जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल ये हो जाएगा दोस्तों 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक। प्राचीन भारतीय आर्य भाषा काल दोस्तों वो कब से कब तक है? वो है दोस्तों 2000 ईस्वी पूर्व से लेकर 500 ईस्वी पूर्व तक, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा जो आधुनिक भारतीय आर्य भाषा दोस्तों चल रही है वो चल रही है 1000 से लेकर अब तक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल 500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी तक, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा इसका सही उत्तर, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा काल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध नहीं है। उसने मुझे, उसने केवल मुझे निमंत्रित किया था, क्या ये शुद्ध वाक्य नहीं है? हो सकता है दोस्तों उसने केवल आप ही को बुलाया हो, है ना। तो ये देखने के सही लग रहा है, ऐसा कुछ गलती तो नजर नहीं आ रही इसमें। सभी को देश की संस्कृति का सम्मान करना चाहिए, इसमें भी दोस्तों गलती तो नजर नहीं आ रही, वाक्य शुद्ध नहीं है, यानी कि वो अशुद्ध वाक्य में ढूंढना है। आपने उसे टका सा जवाब दे दिया, आपने उसे टका सा जवाब दे दिया, ये भी ठीक ही लग रहा है। शिष्य गुरु, गुरु दोस्तों इसे बड़ा वाला आता है तो ये भी गलत है। पैर में गिर पड़े, तो पैर में गिर पड़े दोस्तों ये भी यहाँ पर सही नहीं है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, बादल घिर आए और बारिश होने लगी, रचना की दृष्टि से वाक्य। तो रचना की दृष्टि से दोस्तों निषेधवाचक और आज्ञावाचक ये तो होते नहीं है, ये तो अर्थ के होते हैं, अर्थ के अनुसार। सरल और संयुक्त, तो सरल वाक्य है नहीं दोस्तों, यहाँ पर और आ गया, आप आसानी से पहचान सकते हैं, ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। चाहे कुछ भी आए वहाँ पर बीच में और लगाओ तो आप पहचान लीजिएगा, ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। अगला है, वर्ण, वर्ण में इक प्रत्यय लगाने पर बनने वाला शब्द, वर्णिक, वर्णिक, वर्ण, ये तो अशुद्ध लिखा है दोस्तों, ये हो जाएगा वार्णिक। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, वह चलते चलते रुक गया, इस वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है? रेखांकित दोस्तों किसे किया गया है? चलते चलते को देखिए यहाँ पर रेखांकित किया गया दोस्तों, ये है क्रिया की विशेषता यानी कि क्रिया विशेषण। तो चलते चलते क्या है दोस्तों, ये है क्रिया विशेषण। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, नाम धातु कहलाती है, संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया, सर्वनाम से बनने वाली क्रिया, सहायक क्रिया से बनने वाली या धातु से बनने वाली। तो नाम धातु दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया कहलाती है नाम धातु क्रिया, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। इसके बाद दोस्तों उत्तराखंड के प्रश्न आने वाले हैं, बने रहेगा अंत तक। योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है, वाक्य में योग्य शब्द क्या है? योग्य शब्द क्या है? योग्य व्यक्ति पहचाना जाता है। सार्वनामिक विशेषण कतई नहीं, परिमाणिक नहीं, परिमाणवाचक नहीं, संख्या। अब योग्य दोस्तों क्या आपको लग रहा है संख्यावाचक है? कतई नहीं। ऑप्शन देखते हैं आपको काटना है। योग्य दोस्तों गुण है, ये हो जाएगा गुणवाचक विशेषण है, योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही उत्तर।
अगला प्रश्न है, को के लिए विभक्तियों या परसर्गों, बोले दोस्तों कारक चिन्हों का प्रयोग किस कारक में होता है? संप्रदान के को लिए, कर्ता ने कर्म को, करण से द्वारा, संबंध का की रारी नानी नी, ये इसमें आता है। इसका सही उत्तर दोस्तों संप्रदान के को लिए, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? अब पुल्लिंग नहीं है दोस्तों, क्या होगा? स्त्रीलिंग होगा। पुल्लिंग नहीं है। सूर्य, सूर्य दोस्तों क्या है? पुल्लिंग है। अमरूद पुल्लिंग है। छाता, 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 छाता दोस्तों ये भी पुल्लिंग है। बनावट अच्छी है, बनावट अच्छा है, बनावट अच्छी है दोस्तों, ये हो जाएगा बनावट हमारा क्या है, ये स्त्रीलिंग शब्द है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है, यहाँ पर आपको सर्वनाम पहचानना है। सभा, मनुष्य, हिमालय, यह। तो मनुष्य दोस्तों है नहीं, ये सब संज्ञा है, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा सर्वनाम सिर्फ है यहाँ पर यह। यह कैसा सर्वनाम है? यह निश्चयवाचक सर्वनाम है। इस तरह से भी प्रश्न बनता है किस तरह का सर्वनाम करके, तो निश्चयवाचक सर्वनाम है यह। अगला प्रश्न है, संज्ञा का भेद नहीं है। व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है, जातिवाचक संज्ञा होती है, भाववाचक संज्ञा होती है, द्रव्यवाचक संज्ञा भी होती है, समूहवाचक भी होती है। दोस्तों देखिए यहाँ पर निजवाचक, निजवाचक होता है सर्वनाम, आप इस तरह से होता है, निजवाचक होता है सर्वनाम। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा कौन सा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, क्योंकि दोस्तों निजवाचक होता है सर्वनाम। अगला प्रश्न है, बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए का अर्थ है? भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए, दुश्मन पर पहले ही वार कर देना चाहिए, रौब पहले दिन ही पड़ता है फिर नहीं, बुरा समय आते ही सचेत हो जाना चाहिए। अब दोस्तों कौन सा इसमें से सही होगा, डी या ए? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए, बोले तो बिल्ली को पहले दिन ही मारना चाहिए, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, आकृति शब्द का संभि-, संभिन्नार्थक क्या है? आकृति बोले दोस्तों बनावट, बनावट कैसा शब्द है? स्त्रीलिंग है, अभी हमने देखा था। यहाँ पर दोस्तों आकृति है, इसका जो संभिन्नार्थक है ये क्या हो जाएगा? बनावट। अगर आए एग्जाम में ये आकृति है और ये दोस्तों मैंने क्या लिखा है, ये लिखा है आकृति, ये जो आकृति है इसका दोस्तों संभिन्नार्थक क्या होगा? वो होगा दोस्तों बुरा कार्य, वो होगा बुरा कार्य। ये प्रश्न भी एग्जाम में आया हुआ था, तो इसलिए आपको इसे भी याद रखना है। अगला प्रश्न है, अज्ञेय सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो अज्ञेय शब्द के लिए एक वाक्यांश, उसे दोस्तों उनका नाम मतलब उन्होंने अपने नाम के आगे जोड़ा था। तो अज्ञेय दोस्तों जिसे देखा ना जा सके नहीं, ये हो जाएगा अज्ञेय बोले तो जिसे जाना ना जा सके उसे कहते हैं अज्ञेय। तो बोले तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? एससी की दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है तो एससी के लिए दोस्तों तेरह सीटें हैं और एसटी के लिए अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें हैं? दो सीटें हैं, चक्राता और नानकमत्ता। ओबीसी के लिए कितनी सीटें हैं उत्तराखंड में? तो दोस्तों ओबीसी के लिए एक भी सीट नहीं है। ये प्रश्न भी एग्जाम में आ सकता है, ओबीसी के लिए कितनी सीटें हैं तो एक भी नहीं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विधानसभा की सीटें दोस्तों कितनी है? सत्तर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ग्रामीण और कृषि विकास समिति की स्थापना कहाँ की गई थी? दोस्तों ये प्रश्न आया हुआ था लोअर पीसीएस जो 12 दिसंबर को दोस्तों एग्जाम हुआ था 2021 में, उसमें दोस्तों ये प्रश्न आया हुआ था। ग्रामीण और कृषि विकास समिति की स्थापना दोस्तों ये हुई थी हल्द्वानी में, हल्द्वानी में उन्नीस सौ पिचानबे। अगला प्रश्न है, 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय कहाँ था? बिल्कुल आसान प्रश्न है दोस्तों, नैनीताल करेंगे आप, क्या देहरादून करेंगे, पौड़ी करेंगे या टिहरी? तो 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय था दोस्तों ये था पौड़ी। बिल्कुल सही उत्तर है, याद रखेगा, ये प्रश्न एग्जाम में भी बन सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों उत्तराखंड का, ये भी दोस्तों सदाबहार प्रश्न है। आयोग दोस्तों चाहे यूकेपीएससी पेपर कराए या यूके ट्रिपल एससी पेपर कराए, ये प्रश्न आता ही आता है। अब पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम होगा, Forest Guard का होगा, वहां भी टपकेगा, ये प्रश्न आता ही आता है लगभग लगभग। उत्तराखंड राज्य के गठन के बाद पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? दोस्तों ये लगाया गया था 27 मार्च 2016 से 11 मई 2016 तक। तो ये आपको याद रखना है, छियालीस दिन तक दोस्तों लगभग लगा था, 27 मार्च 2016 से 11 मई 2016 तक। हरीश रावत उनकी दोस्तों उसमें सरकार थी, उनके समय दोस्तों हुआ था। अगला है, ब्रिटिश कुमाऊं के किस कमिश्नर ने पुलिस प्रणाली के स्थान पर पटवारी प्रणाली को सामान्य प्रशासन में अपनाया था? दोस्तों ये अपनाया था ट्रेल महोदय ने। ट्रेल ने दोस्तों 1819 में नौ पटवारी के पद सर्जित किए थे। अगर आएगा कि एग्जाम में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू हुई, तो ये भी दोस्तों सदाबहार प्रश्न है। 1874 से दोस्तों राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू हुई थी हेनरी रैमजे के समय से। अभी भी दोस्तों जो राजस्व उपनिरीक्षक दोस्तों पटवारी होते हैं, राजस्व उपनिरीक्षक, तो अभी भी दोस्तों ये व्यवस्था हमारे यहाँ लागू आपको बताई है। आजकल दोस्तों इन्होंने वैसे जो पुलिस वाला काम है ये लगभग थोड़ा बहुत छोड़ रखा है। तो इसका क्षेत्र दोस्तों ट्रेल के समय ये अपनाया था, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों ट्रेल ने आबकारी विभाग की भी स्थापना की थी 1822 में, ये सब ट्रेल के समय हुआ था। ट्रेल ने दोस्तों बहुत अच्छे अच्छे काम किए, डबल लॉक व्यवस्था ये भी ट्रेल के समय हुआ था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ट्रेल, ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, पंतनगर में भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय स्थापित हुआ। सीधे सीधे आपको याद रखना है, ये पंतनगर दोस्तों ये गोविंद बल्लभ पंत, तो उनके नाम पर ही दोस्तों ये पंतनगर रखा गया। तो भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय दोस्तों नेहरू ने 17 नवंबर 1960 को किया था। 17 नवंबर 1960 गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय। दोस्तों जो गोविंद वल्लभ नाम है ये जोड़ा गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 17 नवंबर 1960 को। अगला प्रश्न है, कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल कब स्थानांतरित हुआ? अब दोस्तों आपने जैसे ये कनिसाइक में आया होता और 1842 ऑप्शन है, 1911 ये तो खैर होगा नहीं, 1842 भी कुछ अभ्यर्थी कर सकते हैं। आपके मन में आ रहा होगा अठारह सौ चौवन, और एक जगह मैं बुक में भी पढ़ रहा था कि 1855 में कुमाऊं कमिश्नरी का कार्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल में स्थानांतरित किया गया। जब दोस्तों पेपर हुआ था फिर आंसर की आती है तो उत्तर दोस्तों इसमें अठारह सौ सत्तावन दिया गया था उस समय, और कहीं पर 1855 भी वो उत्तर दिया गया है, जैसे कि बैटन के समय, ये बैटन के समय की दोस्तों ये बात है, बैटन था उस समय, क्योंकि बैटन दोस्तों अठारह सौ लगभग 1848 के बाद से बैटन आ गया था, तो ये बैटन के समय की दोस्तों ये बात है, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन है तो ये आपको करना है। बाकी सूझबूझ से दोस्तों उत्तर आपको टिक करने होंगे एग्जाम में, कुछ क्वेश्चन के उत्तर गलत भी दिए जाते हैं, फिर उसके बाद आपको ऑब्जेक्शन लगाना होता है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अठारह सौ सत्तावन। अगला है, निम्न में से कौन सी पुस्तक बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने नहीं लिखी है? पहली बात आपको याद रखना है क्या पूछा गया है, गढ़वाल पेंटिंग। गढ़वाल पेंटिंग दोस्तों ये बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने भी लिखी है। एक गढ़वाल पेंटिंग और है वो भी आपको परीक्षा में मिल जाएगी, वो वी ऑर्चर ने लिखी है, वी ऑर्चर इंग्लिश वाली है वो। तो ये भी है, मुकुंदी लाल ने तो लिखी लिखी है, ठीक है। सम नोट्स ऑन मौलाराम ये भी इनका है। गढ़वाल स्कूल ऑफ पेंटिंग ये भी बैरिस्टर मुकुंदी लाल का ही है। इसका सही उत्तर हो जाएगा गढ़वाल चित्रशैली एक सर्वेक्षण, यह है दोस्तों डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच का, यशवंत सिंह कटोच का है गढ़वाल चित्रशैली एक सर्वेक्षण। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, दर्रों से भी दोस्तों प्रश्न आता है, निम्न में से कौन सा स्थान श्रीकंठ दर्रे से होकर गुजरता है, श्रीकंठ दर्रे से जुड़ा हुआ है? तो श्रीकंठ दोस्तों उत्तरकाशी में है, तो ये जगह एक ही ऑप्शन सही है, उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश के बीच है श्रीकंठ दर्रा। बागेश्वर और पिथौरागढ़ के बीच दोस्तों ये है ट्रेल पास। किस कमिश्नर के नाम पर एक दर्रा भी है? दोस्तों ये है ट्रेल के नाम पर एक दर्रा भी है, ट्रेल पास, जो कि दोस्तों बागेश्वर और पिथौरागढ़ के बीच में 1830 में दोस्तों ट्रेल ने खोज भी की थी।
इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तरकाशी हिमाचल। चमोली और पिथौरागढ़, ये भी ऑप्शन में है। चमोली और पिथौरागढ़ दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बाराहोती एक दर्रा आपको याद रखना है जो कि चमोली और पिथौरागढ़ के बीच है। इसके अलावा लातूधुरा आपको याद रखना है, ये भी चमोली पिथौरागढ़ के बीच है। टोपी धुंगा आपको याद रखना है, मार्चोग याद रखना है। वहाँ एग्जाम में ऐसे आएगा कि जैसे श्रीकंठ दर्रा किसके बीच है, इसी तरह से बाराहोती दर्रा किसके बीच है, तब आप बताएंगे चमोली पिथौरागढ़। तो ये भी आपको दोस्तों याद रखना है। तिब्बत और पिथौरागढ़ के भी दोस्तों बहुत सारे, जैसे पहला नाम तो लिपुलेख। अब लिपुलेख बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, बहुत ज़्यादा एग्जामों में आता है और हमारे यहीं नहीं दोस्तों ये और एग्जामों में भी आता है, जैसे यूपी के एग्जाम होते हैं और राज्य में जो एग्जाम होते हैं वहाँ भी प्रश्न आता है लिपुलेख दर्रे से संबंधित। तो लिपुलेख आपको याद रखना है, पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच है। इसके अलावा गुंजी, दारमा, नवीधुरा बहुत सारे दर्रे हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है गढ़वाल और कुमाऊं को दो अलग अलग जिले कब बने? गढ़वाल और कुमाऊं दो अलग अलग जिले कब बने? ये तो होगा नहीं, उनतीस पच्चीस उनपचास। दोस्तों पहले तो अठारह चालीस रहता था, तो उसमें बहुत से अभ्यर्थी गलती करते थे क्योंकि बहुत करीबी मामला होता था। इसमें दोस्तों अठारह सौ उनतालीस आप कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सही उत्तर होगा, टिक कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, गढ़वाल और कुमाऊं दो अलग अलग जिले बने थे अठारह सौ उनतालीस में। अगला प्रश्न है अठारह सौ बारह में ईस्ट इंडिया कंपनी ने जमीन कहाँ खरीदी थी? दोस्तों ये कहाँ खरीदी थी? ये खरीदी थी मसूरी में। अठारह सौ ग्यारह में एक व्यक्ति था मेजर हियरसे ने, स्थानीय जमींदार कोई वहाँ का होगा, तो उससे दोस्तों मसूरी में ज़मीन खरीदी थी, जिसे फिर 1812 में यानी कि अगले वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी को इसने बेच दिया था। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा कहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी ने ज़मीन खरीदी थी अठारह सौ बारह में ही खरीदी मसूरी में, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, और आज दोस्तों आप, आप मसूरी में ज़मीन खरीदेंगे तो आपको पता है कि उसके लिए ज़बरदस्त जॉब होनी चाहिए तभी दोस्तों संभव है, क्योंकि इतना महंगा आपको बताइए। अगला है बेराइट्स खनिज उत्तराखंड के, बेराइट्स खनिज उत्तराखंड के किस जिले में पाया जाता है? दोस्तों ये हो जाएगा बेराइट्स के लिए प्रसिद्ध है देहरादून, ऑप्शन नंबर ए होगा हमारा इसका बिल्कुल सही उत्तर। इसके अलावा दोस्तों फास्फोराइट के लिए जाना जाता है, वो भी देहरादून। फास्फोराइट के लिए दोस्तों टिहरी भी जाना जाता है, टिहरी का जो रजगेवा क्षेत्र है वहाँ भी फास्फोराइट मिलता है। ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। टीन के लिए दोस्तों चमोली, यूरेनियम के संकेत टिहरी से मिले हैं, चांदी के लिए अल्मोड़ा और जन, और जनपदों में भी होता ही है, तो ये हो जाएगा हमारा दून। अगला है उत्तराखंड में किस प्रजाति के सबसे अधिक पेड़ हैं? अब दोस्तों ज़्यादातर आपने पहाड़ों में चीड़ चीड़ देखे होंगे, ये हो जाएगा पाइन। ये भी होते हैं, देवदार भी होते हैं, ये भी होते हैं, लेकिन अब चीड़ दोस्तों आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, पाइन, तो ये जगह ऑप्शन नंबर सी। अगला है डोकरानी हिमनद, डोकरानी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? भागीरथी बेसिन में, Mandakini basin, Alaknanda basin, Tons basin. पहली बात दोस्तों भागीरथी सॉरी जो डोकरानी हिमनद दोस्तों ये उत्तरकाशी जनपद में, तो मंदाकिनी ऑप्शन हट गया, अलकनंदा गया। अब टोंस या भागीरथी दोस्तों ये हो जाएगा भागीरथी बेसिन में है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला है उत्तराखंड सरकार ने, ये प्रश्न दोस्तों आपको मिलेगा परीक्षावाणी के जो पीछे करंट अफेयर दिए हुए ना वहाँ आपको मिलेगा ये। उत्तराखंड सरकार ने 2021 में किस नर्स को फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिया गया? शकुंतला डीबी, कमला थापा और ये एलियम्पा कोरा या आर सुकुमारी। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा option number A, Kamla Thapa को दोस्तों ये दिया गया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है उन्नीस सौ बासठ में नरेंद्र महाविद्यालय टिहरी गढ़वाल किसने स्थापित किया? ये क्या था दोस्तों? कमलेंदुमती शाह ने। मंगला देवी उपाध्याय ये आपको नहीं करना है। ये क्या था? कमलेंदुमती शाह ने नरेंद्र महाविद्यालय, दोस्तों नरेंद्र शाह की ये पत्नी भी थी, ये आपको याद रखना है, कमलेंदुमती शाह ने ही किया था। कमलेंदुमती शाह को दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठावन में मिला था क्या? पद्म भूषण, विभूषण नहीं करना है, पद्म भूषण इन्हें उन्नीस सौ अट्ठावन में मिला था, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों इनकी एक कविता संग्रह है जीवन ज्योति, ये भी आपको याद रखना है। जीवन ज्योति कविता संग्रह ये किसकी है? ये है कमलेंदुमती शाह की। इसके अलावा इनकी एक बुक भी है, वो है दोस्तों माई इम्प्रेशन ऑफ अमेरिका, ये इनकी पुस्तक है, ये भी लगे हाथ याद रखिए। अगला है अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? तो बुद्धि बल्लभ पंत इसका सही उत्तर होगा। अल्मोड़ा अखबार अठारह सौ इकहत्तर में प्रथम संपादक कौन थे? ये थे दोस्तों बुद्धि बल्लभ पंत। रजिस्ट्रेशन नंबर कितना था? वो था दोस्तों दस। इसके अलावा कौन कौन से इसके संपादक थे, इनसे प्रश्न एग्जाम में बनता है, पहले भी पूछा गया है। एक तो नाम याद रखिए मुंशी इम्तियाज अली का, इसके अलावा जीवानंद जोशी, सदानंद सनवाल, विष्णुदत्त जोशी, फिर उसके बाद आएंगे लास्ट में बद्रीदत्त पांडे उन्नीस सौ तेरह से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number D, Buddhi Ballabh Pant. अगला प्रश्न है निम्न में से बद्रीदत्त पांडे कहाँ से लोकसभा सदस्य चुने गए थे? दोस्तों ये चुने गए थे 1955 में अल्मोड़ा से। अब दोस्तों देखिए चंपावत जनपद बना ही नहीं था, है ना, 1955 में। पिथौरागढ़ भी उन्नीस सौ साठ में बना, नैनीताल आप कर सकते हैं उन्नीस सौ छप्पन में, लेकिन दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन नहीं, ये करना आपको उन्नीस सौ पचपन में अल्मोड़ा से, ऑप्शन नंबर डी। इसके अलावा दोस्तों बद्रीदत्त पांडे को कुर्मांचल केसरी कहा जाता है, कुमाऊं केसरी इन्हें कहा जाता है। कुमाऊं का इतिहास इनकी पुस्तक है, ये भी आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा किसके द्वारा स्थापित किया गया? ये दोस्तों किया गया था उन्नीस सौ सत्तर में। उन्नीस सौ सत्तर में कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पीसी जोशी, बोले तो पूरन चंद जोशी ने कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया था। दोस्तों ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है धनपुरिया बोली निम्न में से किस जिले में बोली जाती है? अब दोस्तों बहुत से गाने हमारे यहाँ बनते हैं, आपने जैसे मुझे भी जैसे गढ़वाली गाने तो मैं भी उन्हें सुनता हूँ, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें बाकी कुमाऊं तो खैर सुनता ही सुनता हूँ, बाकी और चीज़ें भी तो आपकी भी कुछ इस तरह से जो गाने में से आपको याद आ जाए, जैसे वो कुछ गाना है धनपुरिया धनपुरियाला, डोरा का डोरियाला, अल्मोड़ा का अल्मोड़िया द्वारहटा, उस तरह का है। तो उसमें दोस्तों है ये बागेश्वर में बोला जाता है, ये जगह ऑप्शन नंबर ए। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला है ऋषिकेश और कर्णप्रयाग के बीच रेलवे ट्रैक बनाने की योजना किसने बनाई? अब देखिए दोस्तों गार्डनर के समय बिशप हेबर। अब दोस्तों ये बिशप हेबर ये ब्रिटिश लेखक था और इसने उत्तराखंड में चाय की खेती का सुझाव दिया था। अब दोस्तों ये लगभग लगभग आपने पढ़ा होगा, आपको लग रहा होगा कि गार्डनर नहीं होगा। अब दोस्तों जब ये एग्जाम में आया था, कनिष्ठ सहायक का या इसी एग्जाम में था जहाँ तक मुझे याद है, तो ये मैंने भी दिया था, तो उसमें ये दो ऑप्शन तो इस तरह से मैंने इनको टिक नहीं किया, फिर विलियम मायर और इनमें से अब एक में दोस्तों टिक करना ही है। आपके सामने दोस्तों कुछ चीज़ें ऐसी होती है भले ही आपको नहीं आती हो, तो आप भी क्या करेंगे, एक दो ऑप्शन हटाएंगे, फिर दो एक दो दो ऑप्शन मिल रहे हैं तो फिर आपको फिर लगाना ही लगाना है। फिफ्टी फिफ्टी पर आप पहुँच गए, या तो सही होगा या गलत होगा, आपको लगाना ही लगाना है, वो आपको छोड़ना नहीं है। तो जे एम कले दोस्तों टिक कर दिया था, वो भी सही हो गया था। तो ये जे एम कले इसका सही उत्तर है। अब दोस्तों कुछ क्वेश्चन में आपको इस तरह का करना है, जैसे आपको लग रहा है कि ये दो नहीं हो सकते। अब जरूरी नहीं है कि दोस्तों एग्जाम में आपको सभी के सभी अस्सी प्रश्न आए, जो दोस्तों सत्तर अस्सी नंबर लाते हैं या पचहत्तर से ऊपर नंबर जो लाते हैं उनको भी दोस्तों कुछ कुछ होते हैं जिनको सत्तर से ऊपर क्वेश्चन सही आ रहे होते हैं, बाकी पैंसठ चौंसठ बासठ, फिर दोस्तों इस तरह से इस तरह से वो इस ऑप्शन हटाकर इस तरह से वो लोग भी अपना स्कोर बढ़ाते हैं। सभी इस तरह से करते हैं, आपको भी इसी तरह से करना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है चंद राजवंश में सिरतान किस प-, सिरतान गलत लिखा हुआ है। सिरतान दोस्तों किस प्रकार का कर था? ये था दोस्तों केवल नगद कर था, नगद एवं फसले वाला नहीं था, केवल दोस्तों नगद कर था सिरती या सिरतान। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है गढ़वाल पेंटिंग पर किस शैली की पेंटिंग का प्रभाव अधिक है? मुगल शैली, कांगड़ा शैली, राजपूत पेंटिंग या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ये हो जाएगा कांगड़ा पेंटिंग का अधिक प्रभाव है, मुगल पेंटिंग आपको नहीं करना है, गढ़वाल पेंटिंग शैली पर ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला है 1843 में पौड़ी और गडोलिया में चाय बागानों की स्थापना किसने की? ये की थी दोस्तों कैप्टन हडलस्टन ने। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कैप्टन हडलस्टन का नाम आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों 1850 में चीनी चाय विशेषज्ञ, उसका नाम है अजय राव जी की बुक में आपको मिल जाएगा, एस वाई एस आई वांग। ये दोस्तों आया था गढ़वाल में, ये प्रश्न भी बन सकता है, ये भी याद रखिएगा। और बाकी अठारह में गडोलिया में, पौड़ी और गडोलिया में चाय बागानों की स्थापना की थी कैप्टन हडलस्टन ने, तो ये भी आपको लगे हाथ याद रखना है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत गढ़वाल क्षेत्र के बारे में जानकारी देता है? वायु पुराण बिल्कुल है, महाभारत के वन पर्व में बिल्कुल है, स्कंद पुराण के केदारखंड में बिल्कुल है दोस्तों, ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। ऐसे प्रश्न बिल्कुल आसान रहते हैं, उपयुक्त सभी टिक कर दीजिए, सही हो जाएगा। अगला है 1906 में कुमाऊनी में वंदे मातरम का अनुवाद जय जय माई जन्मभूमि धन्य धन्य तुम के रूप में अनुवाद किया। वंदे मातरम का दोस्तों ये क्या था, कुमाऊनी बोली में अनुवाद। दोस्तों ये क्या था, किसने? हरिराम त्रिपाठी ने। हरिराम त्रिपाठी आपको करना है, बंकिम चंद्र चटर्जी नहीं करना। ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कब किया था अनुवाद? 1906 में। अगला प्रश्न है, कुफनी नदी किस नदी की सहायक है? ये कुटनी लिखा है दोस्तों, ये कुफनी कर लीजिए। कुफनी दोस्तों जो कफनी ग्लेशियर है ना बागेश्वर में, यहीं से दोस्तों निकलती है। और तो बागेश्वर दोस्तों बोले तो ये हो जाएगा पिंडर की सहायक है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर, पिंडारी ग्लेशियर, ये भी दोस्तों बागेश्वर में। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बाँध यंत्र नहीं है? दमामा, नागफणी, रणसिंगा, ये दोस्तों बाँध यंत्र है। तुगियल दोस्तों, तुगियल दोस्तों ये आभूषण है, तुगियल या बुजनी, तुगियल या बुजनी दोस्तों ये आभूषण है जो कि पहना जाता है कान में। अगला प्रश्न है, पंवार राजवंश में वर्णित गढ़राजवंश काव्य के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा पद मंत्री परिषद में शामिल नहीं था? मुख्तार, दीवान, बख्शी था, सदर दोस्तों नहीं था, सदर नहीं था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। ये प्रश्न भी दोस्तों आयोग ने पूछा हुआ है कनिष्ठ सहायक के पेपर में। अगला प्रश्न है, बैजनाथ के वंश को कत्यूरी नाम किसने दिया? एटकिंसन ने दोस्तों सर्वप्रथम कार्तिकेयपुर राजाओं के लिए एडविन टी एटकिंसन ने तो ये दोस्तों कत्यूरी नाम दिया था। तो कत्यूरी नाम किसने दिया था? कार्तिकेयपुर राजवंश को ये दिया था एडविन टी एटकिंसन ने। तो ये आपको याद रखना है। और बद्रीदत्त पांडे दोस्तों कार्तिकेय नाम दोस्तों वो क्या मानते हैं? वो मानते हैं दोस्तों कबीरपुर, वो मानते हैं कबीरपुर। तो ये भी आपको याद रखना, ये प्रश्न बन सकता है कि कबीरपुर किसके अनुसार है, तो यह है बद्रीदत्त पांडे के अनुसार। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तैयारी करते रहिए।